जैहें साथ यो बेलकम टू सेल्प इस्टेटी किलासे यूटूब चैनल में आप सभी का स्वागत है दोस्तो एमपी टेट परेया वरण से संबन देत आज हम यहाँ पर जो टॉपिक है हमारा बो है आवास आवास की बारे में हम पढ़ेंगे इस से पहले हमने क्या पढ़ा हम हमारा परिवार हमारे मित्र ठीक है अब हम आवास की बारे में पढ़ेंगी और जो भी जैसे भी आपका सिलिवस होगा उसके अinson करवाया जा रहалась ठीक है तो सभी से निवेदन करूँगा कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें इससे पहले का वीडियो जरूर देखें ठीक है नरंतर आपके वीडियो अप्लोड हो रहा है तो जरूर देखें तो दोस्तो हम आवास के वारी में पढ़ेंगे आवास की बात होती है कि जिस जगह पर जीव रहती है उसे क्या कहते है उस जगह को क्या कहा जाता है आस्रम कहा जाता है या फिर आवास कहा जाता है ठीक है अलग-अलग जीवों का आस्रह अलग-अलग होता है कुछ जीव अपना आस्रे नहीं बनाते जैसे बंदर है ना तो यहाँ पर इखी चीज है कि जहाँ पर जीव रहते हैं है ना वो क्या है उनका आस्रम है या फिर आवास है जानवरों के आवास इस्थान तो जानवरों के आवास स्थान देख लेते हैं यहाँ पर मनुस्थ के घरों में रहने वाले जिव जन्तु, कुता, बिल्ली, छिपकली, मच्चर, चुहा, ये सबी हैं जंगल में रहने वाले जिव सेर, हाती, हिरन, ग्याडा, वाग, मोर, चिंपा, जी आदी, बहुत सारे हैं से जंगल वाले पेड़ पर रहने वाले जिव बंदर, पांडा, सलात, लंगूर, पक्ची, आदी, ये पेड़ पर रहने वाले जिव हैं पानी में रहने वाले जीव मचली, डॉल भेल, बतक, साप, मेंड़क, मंगरमत, कच्छुआ इस अभी पानी में रहने वाले मतलब इनका जो आवास होता है इनका आवास पेड़ पर होता है इनका जंगल में होता है इनका जो है घरों में आवास होता है तो अलग अलग प्रकार के जो है आवास इनके दिये है जमीन पर रहने वाले कुत्ता, बिल्ली, गायब, यह सभी जमीन पर रहती है तो एज रहते तो सभी लोग है लेकिन इस प्रकार से इसमें दिया है जमीन के अंदर रहने वाले चुहा, सांप, चीटी, खरगो, सुरकें, चुहा, यह सभी जमीन के अंदर रहते हैं, ठीक है, उभैचर, जो जियू पानी में और जमीन पर भी रहते हैं, उन्हें उभैचर कहा जाता है, जैसे सांप, मेंडग और मंगरमच, यह पानी में भी रहते हैं, और जो है पानी के बाहर भी रहते हैं, तो इन्हें कहा जाता है, ओभैचर जियू कुछ जियू जनतू के बिसिष्ट आवास देते हैं, आवास भी पूशा जा सकता है आपसे आपसे पूशा जाएगा कि सेर का आवास क्या है तो उसे कहा जाता है मांद क्या कहा जाता है मांद कुत्ता के आवास को कैनल कहा जाता है कैनल हाती हिरन जेवरा के आवास को जंगल मुर्गी का आवास दर्बा घोड़ा और गधा का जो आवास है उसे अस्तवल कहा जाता है गाय बेल का आवास साइवान या फि तुहा, खरगोस, चीटी साब का जो आवास होता है उसे बिल कहा जाता है, पक्ची के आवास को गोंसला, है ना, सुखर के आवास को सुकर साला या इस्टाई कहा जाता है, मदुमक्की के आवास को कहा जाता है, छत्ता, तो इस परकार से किसी के भी आवास आपसे पूचे जा जाएगा कि मकडी का आवास क्या है तो आपको बताना होगा जाल ठीक है मनुस्ट का आवास घर है तो यह आवास आपको याद करने सभी के आवास कोई भी आवास आप से पूछ लिया जाएगा मानव आवास प्रत्यक मानव के लिए घर एक मूलभूत आवा सकता है मकान गर्म सकता निम्न कारणों से है ठीक है यहां पर हम देख लेते हैं कि यह आवास हैं विभिन परकार की ठीक है यह पेड़ पर जो आवास करने वाले हैं वो अलग हैं घर में हैं मकान में हैं अलग-अलग की जो आवास हैं वो सारे की सारे आवास यहां पर दिये हैं और यह आवास ज दाकों ये वा सत्रत्रियों से सुरक्षा ही तू आर्थिक क्रियाम द्वारा उत्पादित बस्तूं के संग्रानों वा अपनी संपत्ती की सुरक्षा ही तू मानों की समस्त गतिविदियों के संचालन ही तू जो है आवसक है क्या आवास विबिन प्रकार की बिसेस्ट मानव आवास देखो यहाँ पर दिया है इगलू यह उत्तर अमेरिका की ग्रीन लेंड के आर्किटेक छेतर के टुंडा प्रदेस में निवास करने वाली एस्किमो जन जातियों के आवास हैं अब आपसे आपसे पूछा जाएगा कि इगलू जो है आवास एक कहा का आवास हैं तो आपका उत्तर होने ज़े से गशातियों के आवास हैं तो आपसे कुछ भी यहां से पूँचा जाएगा ठीक है है ना तो यह सारी की सारी चीज़ें आपको पढ़नी है एसक्यमों लोग जानवरों की हट्टी खालता था बर्ब के सकत टुकडों को जोड़कर इगलू नामक गुंबद नुमा मकान बनाती है जहां पर इनको कडा के दार ठंड से बचाती है यूर्त यूर्त जो खिरगीच जाती के ग्रीश मकालीन आवास यह चमड़े के बने होते हैं आपसे पूचा जाएगा यूर्त आवास काई के बने होते हैं तो आपका उत्तर होने चीए चम्डे के बने होती है ठीक है इकिस जंजाती के आवास है तो आपका उत्तर होने चीए खिरगीज जंजाती के आवास है ठीक है तो यहां से आपको आवास की बारे में अर्स देखो अर्स अर्स भारत में नील गिरी की पहाड़ियों में नवास क के लोग इस्थाई वा पक्के मकान नहीं बनाते ये लोग मौसम की कठोड़ता वार जंगली जानवर से पचाई के लिए जोपडियां गोफाओं या टेंटों में रहते हैं ठीक है तो ए चीज भी हमें देखनी है पिग्गी जनजाती के आवेस तो पिग्गी जनजाती के जो स्थाई रूप से घर बना कर नहीं रहते पिग्मी जंगली जीवों से सुरक्चा की दस्टी से अपनी जोपडियां ब्रक्षों पर बनाते हैं इनकी जोपडियां मदुमक्की के चत्तों की बाती गोल बनाई जाती हैं घर बहेस तान है जहां पर हम रहते हैं है ना और हमार गर जो है हमारा जो घर है वो आवास कहलाता है घर हमें सरदी गर्मी बरसादी से सुरक्षा प्रदान करता है एक ऐसा समय भी आता था जब मनुस्थ के पास आज की भाती रहने के लिए घर नहीं थे बेड़ों की साकाओं घनी जाड़ियों गुफाओं में रहते थे समय के और उसने आवास बनाना चालू किया ठीक है पहले लोग मिट्टी से बने कच्चे घरों में रहते थे इस तरह के घर की दीवार मिट्टी से बनाए जाती थी घर की छट बनाने के लिए लकड़ी के फट्टे जोड़कर बनाए गए धाचे के चारों दीवारों पट्टे का दिया जाता था बाद में उसे मिट्टी से लेप कर दिया जाता था कहीं कहीं पर घर की छट बनाने में खपर नरिया बास घास पूसादी का उपयोग किया जाता था इस परकार बने घर की फरस पर मिट्टी में गोवर मिला कर उसकी लिपाई की जाती थी कुछ लोग घर बन में जन जाती पिगगी जन जाती इन सभी के आवास को क्या कहती है वो चीज आपको देखना है कौन सी जन जाती यहाँ पर निवास करती है वो चीज हमें यहाँ पर पढ़ती है ठीक है अब हम देखेंगे बिविन छेत्रों के बिविन घर मिट्टी के घर देख लेती है मिट् जमीन से दस वारा है, फुट उचे बास के मजबूत खंबों पर बना जाते हैं, ताकि बाड आने पर घर का कोई नुकसान न हो भारत के असम जैसे राज जहां बारस बहुत होती है बहाँ इस परकार की घर पाय जाती है ठीक है आपसे पूचा जाएगा कि बास और लकडी के घर किस राज में बना जाती है तो आपको पता होना चाहिए कि ये असम के साइड बना जाती है ताकि बारस आदी से सुरक्चा हो अब बात करेंगे पत्थर या लकडी के घर, तो पत्थर या इस पिरकार के जो घर हैं वो पहाड़ी इलाके में बना जाती है, छेत्रों में अधिक वर्सा होती है तथा बहुत बर्प भी पड़ती है, इन घरों की छत धलबा होती है ताकि बारिस का पानी या बर्प नीचे गिर जाए, कहीं कहीं छट समतल भी होती है, पत्थरों के घर पर चूने की पुताई होती है, एगर दो मंजले की होती है, लद्दाक के लोग निचले मंजल पर जानवरों तथा जरूरत सामान रखते हैं, तथा पहली मंजल पर खुद रहते हैं, इस प्रकार के घर जम्मू कस लद्दाक में ठीक हैं बर्प का घर यगिलू एह बर्पीले चेतरों में पाये जाता है बर्प की टुपड़ों को तोड़कर बनाये जाती हैं एह rätt कमो सिकारियों का स्थाई नवास होता है एक गुमबत की आकार का होता है इसका प्रवेस द्वार बहुत छोटा होता है ताकि बरफीली हवा अब बात कर लेते हाउस बोट एक लकडी का घर होता हाउस बोट जो हमेशा पानी में तेरता रहता है इस घर में लकडी पर खूबसूरत नकासी पाई जाती है हाउस बोट कस्मीर तता केरल में पाई जाती है कस्मीर के हाउस बोटों की छटों पर लकडी की नकासी पाई जाती है जिसे खतम बंद कहा जाता है ये टूरोस्टों परेटकों के लिए होते हैं डौंगे कस्मीर में पाए जाती हैं, हैना डौंगे जो होती वो कस्मीर में पाए जाने वाले नकासी रहत हाउस बोट हैं, इसमें कहां बहां के स्थानी लोग रहती हैं, इसमें अलग-अलग कमरे होती हैं, तो ये भी आपको देखना है डौंगे, टेंट, ये लोगों का अस जाती कि लोग याक के वालों की पट्टियों से टेंट बनाते हैं जिसे रेबो कहा जाता है अब आप से पूचा जाएगा कि याक के वालों की जो पट्टियों से टेंट बना जाते हैं उन्हें क्या कहा जाता तो आपको पता होने चाहिए इसे रेबो कहा जाता है ये भी अस् चतों में दीवारों पर दरवाजों पर और खमों पर खुब सूरत नक्यासी पाएं जाती हैं, पत्रों और लकड़ी को बहुत सुन्दर जो है उपयोग किया जाता है, तो यह हवेली और महल हो गए, और मनाली पत्थर तता लकड़ी से बने ढालू चत वाले घर, राजस्तान में मनाली में क्या पाए जाते हैं, पत्थर या लकड़ी से बने ढालू चत वाले घर, राजस्तान में मिट्टी के घर जिनकी चत कटीली जाड़ियों से बनी होती है, राजस्तान में बास के खमों के घर बनी जाते हैं, लद्दाग में पत्तर के बने घर फर्स और चते लक बने होते हैं सम्में पत्थर के बने फर्स और छट्टे लकडी के घर बने होते हैं तो लद्दाक में बने होते हैं तो यह चीज सभी को पता होनी चाहिए ठीक है अब दोस्तों कुछ कुछ कॉश्चन है इसके सम्मंद में जो आपको बतानी हैं किसी परवती छेतर में करके रखती हैं बस्तों हम पहली मंजल पर रहती हैं सभी गरों की छतें समतल हैं तथा इने पेड़ों के मोटे तनों से बनाया गया है यह परवती छेतर नीचे दिये गए किस प्रदेश का भाग है तो जल्दी से हमें बताना है चार बिकरप भी हमारे सामने मौजूद हैं तो इस परकार के जो बनाय जाती हैं आवास वो कहां बनाय जाती हैं जम्मू कस्मीर यहनि कि जो बिकरप नमर सी है वो इसका सई होजगा अब इस परकार से question आपका पूचा जाएगा ठीक है और हमने पहले भी पढ़ लिया कि जम्मू कस्मीर के लेह में अपना जो है घर प जरूरत का सावान एकटा करके रखते हैं सरदी के दिनों में परिवार भी नीचे की मंझल पर जानवरों के पास ही रहता है नीचे की मंझल में कोईขड़की नहीं होती इन घरों की छटें समतल होती हैं छट को मजबूत बनाने के लिए पेड़ों के मोटे इतने इस्तेमाल किये जाती हैं तो ये चीज भी हमें यहां पर देखनी है नेक्स्ट अगर हम बात करेंगे कि निमनों मैसे कौन सा पक्ची फैक्टस पोधे के कांटों के बीच अपना घौसला बनाता है आपसे पूछा जाएगा कि फैक्टस पौधे के काटों के बीच अपना घोंसला बनाता है तो कौन सा पक्ची बनाता है तो बव बनाता है कौन सा बनाता है ए फाक्ता पक्ची बनाता है cactus पोदों के काटों के बीच अपना घोंसला फाकता पक्ची बनाता है ऐसा मत कबूतर के नाम से जाना जाता है यह जो है कोलंबी फारम्स गड़ या कोल बिंडी कुल का पक्ची है अब आप से पूछा जाएगा फाकता दे दिया जाएगा आप तो कबूतर नाम जानते हैं लेकिन यहाँ फाकता दे दिया जाएगा तो आप कन्फ्यूज हो जाएंगे तो यह फाकता जो है या कबूतर जो है एक कैक्टस पौदे के काटों के बीच अपना गोंसला बनाता है आप सभी को याद रखना है अंगला हमारा कॉस्चन है कि निमने मैंसे कौन सा कीट मदु मक्खियां की भाती कालोनी बस्ती में एक साथ नहीं रहता तो वो है मकडी मकडी यानि कि जो बेकलप नमर डी है वो इसका सई हो जाएगा ठीक है मकडी मधु मक्यों की भाती कालोनी में एक साथ नहीं रहता है जबकि ततयय या फिर बर्रा, चीटी तथा दीमग इस सामुह के रूप से बस्ती में रहती है तीक है और जबकि कौन सा है मकडी जो है इस सामुह के रूप से नहीं रहता देखो यहाँ पर पूँचा गया है कि मदुमक्या की बाती कालोनी बस्ती में एक साथ नहीं रहता है देखो ततैया या जिसे बर्रैया कहा जा तैय रहती है दीमक रहती है चीटी रहती है लेकिन मकडी एक साथ नहीं रहती है यानि कि जो बिकलप नमबर डी है वो इसका सही ह अगली बात कर लेते, ग्रामीर छेतर के मकानों के ढाचे बहा की जलबायू, मौसम की इस्तिती से सम्बंदित होते हैं, एक गाउं के मकानों के लक्षण नीचे दिये गए हैं, मकान मजबूत मास के खमों पर बने होते हैं, अंदर से भी मकान लकडी से बने होते हैं, मकान जम है तो एह गाओं किस राज़ में होना चाहिए जल्दी से आपको बताना है तो आपका जो उत्तर होगा हमने पढ़ा है पहले हम पढ़ चुके हैं कि असम राज़ में भारी बारिस होती है यहां पर बांस के मगान बनाए जाती है ठीक है और जो है जो मकान होती है वो बाड मकान मजबूत बांस के खमों पर बने होती हैं ठीक है लकडी से निर्मित होती हैं मकान जमीन से 3-5 मीटर उंचाई पर बने होती हैं मकान की छट ढालू होती है तो यह होती है अब इस परकार से आप से question पूछ लिया जाएगा तो आपको याद रखना है अंगला आपका question है घरों के नीचे दी गई बिसेश्टाओं पर बिचार कीजिए यहाँ पर फिर दी है कि नीचली मंजल में कोई खिड़की नहीं पेड के तनों की लकडी से बनी ढालू छते हैं पत्तर के खमों पर जमीन से लगबक 10-12 फिट उंचाई पर बने घर पत्तर ग बिसेश्टाओं पाएं जाती हैं तो आपका उत्तर होगा C C मतलब जो है A, D और E A, D और E मतलब है कि देखो लेह और लद्दाक में जो है A, D और E मतलब निचली मंजल में कोई खिड़की नहीं होती लेह लद्दाक में पत्तर गारा और चूने से बनी मोटी दीवारें होत अब तो जो कस्मीराज है इसका बेभाजन कर दिया गया तो दो के अंदसासित मतलब जो लद्दाक है वो अलग के अंदसासित प्रदिस बना गया और जम्मू कस्मीर अलग बना दिया गया ठीक है तो लद्दाक और जम्मू कस्मीर में इस्तित है सभी को याद रख़ती है जहां धंड की अधिक्ता होती है, बर्पवारी भी होती है, यहां के घर मौसम अनुकूल बनाए जाते हैं, यहां के घरों की बिसेष्ताएं होती हैं, घरों के निचली मंजल में ख़िडकियां का होना, पत्थरगारा और चूने से बनी मोटी दीवार हैं, और लकड़ी की फर इगलू जनजाती जो है इगलू यहां क्या कहा जाता है आवास को कहा जाता है ऐसी कि मोज जनजाती का जो आवास होता है उसे कहा जाता है इगलू ठीक है और इगलू का जो निर्मान करते वो बर्प से करते इसका कारण क्या है आपको बताना है बर्प जो है ठंडी हवा और पानी को अंदर नहीं आने देता बर्प की दीवारें के बीच मौजूद हवा अंदर की गर्मी को जो है बाहर जाने से रोकती है बर्प मुक्त में मिलती है अन्य सामगरी की कीमत अदेकोगी धुर्बिये छेत्रों में केबल बर्प की उपला अब आपको उत्तर बताना है तो जल्दी से कमेंट में लिखो भटाक से तो इसका जो सही उत्तर होगा दोस्तों वो बी हो जाएगा कि S की मो धुर्बी प्रदेशों में निवास करने वाली जनजातियां है जो बर्प से बने अपने घरों का निर्मान करती है इनके घरों को इगुलू कहा जाता है आप से प रोकती है जिसके कारण घर के अंदर गर्मी का एहसास होता है तो इसलिए जो है यह बनाते हैं अंगला क्वेस्चन है नीचे दिया गया पैरागरा पढ़िए जिसे गाउं के एक छात्र ने अपने घर की बिसाय में लिखा है मैं गाउं से आया हूँ हमारे गाउं से अत्या पर बनाया जाता है एगर अंदर से भी लकड़ी के बने होते हैं एगा होना चाहिए तो कहा होना चाहिए हमने पहले भी पढ़ा है कि यह जो गाउं होते हैं जो बास की लकड़ीयों से बनते हैं और जो है धरती से उंचे होते हैं तीन से पांच मीटर तक उंचे होते हैं त आसों के मजबूत खंबों पर बनाये जाती हैं तो यह चीज आपको याद रख लेनी है कहाँ पर असम में अंगली बात करें कि कोई पक्छी पेड की उंची डाल पर अपना घौंसला बनाता है यह पक्छी हो सकता है कौन सा हो सकता है जल्दी बताओ पेड की उंची डाल पर अपना गौसला बनाता है तो यह पक्ची हो जाता है कववा जो होता है वो अपना गौसला ओंची डाल पर बनाता है ठीक है तो इस परकार के question आपके पूंचे जाएंगे सभी लोगों को याद रख लेना है ग्रामीड छेत्रों में गाय के गोबर से जोपड़ी की दीवारों की फर्स को लीपा जाता है उन्हें कीटों को दूर रखने के लिए चिकना और साप बनाने के लिए खुरदरा बनाकर घरसन बनाने के लिए या फर्स को प्राकरतिक रख देने के लिए तो आपका उत्तर हो जाएगा कीटों को दूर करने के लिए ये जो है गोबर से लीपा अब अब अंगला जो हमारा गुस्चन है, उन्वन मैंसे कौनसी सामगरी घर बनाने में काम नहीं आती, तो कौनसी सामगरी है, लोहा पत्र भवन निर्मान सामगरी है, जबकि स्कूटर पड़िभान का साधन है, आता है, अता है। स्कूटर घर बराने में काम नहीं आती तो इस प्रकार के कुछ महत्पूर्ण प्रस्ण आपसे पूछे जाएंगे तो सभी लोग वीडियो को लाइक करें इससे पहले हमने दोस्तों पढ़ा था क्या पढ़ा था हमारा परिवार हमारे मित्र पढ़ा था उसको भी बिस्त्रित परसेंट आएंगे आपसे पूछा जाएगा कि बंदर सेर ततने चुह के घर करम से हैं अगर आपको पता है कि इनके घर कौन-कौन से होती है तो आपको बताना होगा ठीक है तो देखो बंदर का जो निवास स्थान है वो कौन सा है पेड ठीक है तो पेड यहाँ पर आगए सबसे पहले बंदर है और यहां पर पेड़ है तो आपका पूरा का पूरा उत्तर सही होगा सेर की जो गुफा होती घर होता होती गुशे की गुफा कहती है चुहे की घर को बिल कहती है तो बिकल्प नम्मर सी इसका सही हो जाएगा सेर का निवास स्थान गुफा तथा चुहे का निवास स्थान बिल है सभी लोगों को इस प्रकार से question पढ़ना है ब्रस्तत रूप से पढ़ना है निमने मैं से कौन सा पक्ची स्वयम के नील का निर्मान नहीं करता most important question है जल्दी से बताना है कौन सा पक्ची है जो स्वयम के नील का निर्मान नहीं करता तो बो होती है कोयल सभी को पता है कि कोयल जो होती है अपने अंडे कववे के घोंसले में दे जाती है ठीक है और कोयल अपने नील का निर्मान अपने घर का निर्मान नहीं करती तो कोई अलेशा पक्ची है जो स्वयम के गहंसले का निर्वान नहीं करती तथा अपने अंड़ों को कववे के गहंसले में देती है जहां कववा अपना अंड़ा समाझकर अंड़े की देखवाल करता रहता है सभी लोग जानते होंगे अगर आप गाउं देहात में रहते हैं तो सभी लोग गाउं देहात में अच्छे से जानते होंगे ठीक है अंगला जो हमारा question है दोस्तो वो क्या है कुत्ता मचली का आवास है तो कुत्ता और मचली का आवास आपको बताना है तो कुत्ता और मचली का आवास कौन सा है तो जल्दी से बताओ उत्तर क्या हो जाएगा अब यहाँ पर दोस्तों कन्फ्यूज नहीं होना यहाँ पर कुत्ता मचली दी है एक मचली का नाम है कुत्ता मचली ठीक है इसका आवास आपको बताना है तो इस समुद्र इसका सही हो जाएगा ठीक है कन्फ्यूज नहीं होना है कुट्ता मचली समुद्री सार्क परिवार से सम्बंदित है एह मचली खारे पानी में पाई जाती है तथा इनका आवास समुद्र होता है तो आपको याद रख लेना है और आवास से संबंदे ताज की किलास यहीं तक और आवास के जितने भी हमारे जिस परकार से भी कॉस्चन बन सकते हैं उनको मैंने आप तक प्रेशित किया वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताएं इससे पहले मैंने जो हमारे परिवार ह जरूर कमेंट में बताएं CT, ET, TET जो भी आप एक्जाम की तयारी कर रहे हैं वर्ग 3 की कई तयारी कर रहे हैं उसके लिए most important है और आवास आपके परियाबरन से संबंदे तापका topic है आपका syllabus के अनुसार है ठीक है तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही दोस्तो जैहिं क्या है आपके परियाबरे की तो सब्सेagainst टेया आपके में परियां भी आपके है तसफिक हैं रहे हैं एक परियाख वी आपके बताव रहेगा है और टो सक्टल्ग 1 का था तबर आपके एक खक ढई देहले हैं वीडिषम है, बतory कर दो सक्क्यार थे हैं वीडियो और क exposing